भारत के धाकर, विकेट कीपर और बल्लेबाज रिशब पंत ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेर कर अपने फैंस को गेल थके बारे में जानकारी दी है। इस समय पंत अपने घर पर रिकवरी कर रहे हैं। सड़क हाथसे का शिकार होने के बाद रिशब पंत मुंबई अस्पताल में इलाज कराने के बाद घर लोटे थे। सोशल मीडिया पर डाली गई वीडियो में रिशब पंत स्विमिन पूल में चलते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में वो स्विमिन पूल में एक छड़ी के सहारे धीरे धीरे चल रहे हैं। पंत ने सड़क हाथसे के बाद अपने चलने की वीडियो शेर की है। उनकी पीट पर जलने के निशा भी साफ नजर आ रहे हैं। पंत ने हाल में अपने शीग्र स्वस्थ होने के लिए मिल रहे समर्थन और शुपकामनाओं के लिए फैंस का शुक्रिया आदा किया था। कार दुरगटना के कारण पंत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जारी टेस्ट सीरीज और फिर आगे आने वाले IPL 2023 को भी मिस कर दिया है। उन्होंने अपनी एक पोस्ट में कहा था कि वो आगे की चुनोतियों के लिए तैयार हैं। पंत ने कहा था मैं अब काफी बहतर हूँ और ठीक होने के साथ कुछ अच्छी प्रगती कर रहा हूँ। उम्मीद है कि इश्वर की क्विपा और मेडिकल टीम की सहयोग मैं जल्दी पूरी तरह फिट हो जाऊंगा।